हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? Welcome back to job university. मैं प्रकाश। इस साल IBPS RRB Clerk के पोस्ट में कंपटीशन का लेवल बहुत ज्यादा रहने वाला है, बहुत हाई रहने वाला है। पिछले कुछ ईयर से अगर आप कंपेयर करो तो खास करके इस साल rrb Clerk के पोस्ट में कंपटीशन बहुत ज्यादा हाई रहेगा। और इसके दो रीजन है। सबसे पहला और सबसे बड़ा रीजन है एनआरए सीईटी। सबको पता है कि एनआरए सीईटी नेक्स्ट ईयर से डेफिनेटली इंप्लीमेंट कर दी जाएगी और जैसे ही एनआरए सीईटी इंप्लीमेंट की जाती है, बैंकिंग, रेलवेज एंड एसएससी के जो एग्जाम्स होते हैं क्लेरिकल पोस्ट के लिए, सारे एग्जाम्स एनआरए सीईटी के थ्रू होने लगेंगे। उसके बाद आपको पूरा सिलेबस चेंज हो जाएगा, एग्जाम पैटर्न चेंज हो जाएगा, सिलेक्शन का पूरा प्रोसेस चेंज कर दिया जाएगा एंड उसमें एग्जाम को क्वालिफाई करना बहुत ज्यादा टफ हो जाएगा। तो इस साल अगर आप देखोगे तो इस साल जो एग्जाम्स होने वाले हैं आईबीपीएस कंडक्ट कराने वाली है और बहुत सारे कैंडिडेट्स ऐसे हैं जिन्होंने पूरा ठान लिया है कि इसी साल सिलेक्शन ले लेना है, कुछ भी हो जाए एनआरए सीईटी आने से पहले इसी साल सिलेक्शन ले लेना है। तो इसके कारण कंपटीशन बहुत ज्यादा हाई होने वाला है। इसके बाद अगर बात करें वैकेंसीज की, जो दूसरी रीजन है, सबसे बड़ी रीजन, वो है वैकेंसीज। इस साल वैकेंसीज काफी कम रिलीज की गई है rrb Clerk के पोस्ट में। अब इसके कारण क्या हो रहा है कि कुछ स्टेट्स में वैकेंसीज ठीक ठाक है, कुछ स्टेट्स में वैकेंसीज काफी कम है। अब अगर आप ये सोच रहे हो कि जहां वैकेंसी ज्यादा है वहां से अगर आप अप्लाई कर दोगे तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा, तो ऐसा सोचना बिल्कुल भी गलत है, क्योंकि जहां पे वैकेंसी ज्यादा निकली वहां ज्यादा कैंडिडेट्स अप्लाई कर रहे हैं, तो उसके कारण कंपटीशन वहां भी बहुत ज्यादा हो जा रहा है। इसके लिए एक ही उपाय है कि आप ज्यादा से ज्यादा पढ़ो, ज्यादा से ज्यादा मेहनत करो। अगर आप अभी दो तीन घंटे सोच रहे, पढ़ रहे थे, टाइम पास कर रहे थे, ये सोच रहे कि ठीक है सिलेक्शन हो जाएगा, rrb Clerk नहीं हुआ तो किसी और एग्जाम में हो जाएगा, तो ये सब सोचना बंद करो। जो भी टाइम मिल रहा है, अभी दो महीने तीन महीने जो भी आपको समय मिल रहे हैं, लगातार आप तैयारी करते रहो, प्रिपरेशन करते रहो, क्योंकि जैसे ही एग्जाम स्टार्ट होने शुरू होंगे एग्जाम्स का पूरा मेला लग जाएगा, लगातार एग्जाम्स होते रहेंगे। उसके बाद आपको ना पढ़ने का टाइम मिलेगा ना कुछ करने का टाइम मिलेगा। तो इसलिए बेटर है कि अभी जो टाइम मिल रहा है उसी को आपको पूरा यूटिलाइज करना है एंड इसी में आपको सिलेक्शन लेना है। देखिए, अगर आप फुल टाइम स्टूडेंट हो, यानी कि केवल पढ़ाई कर रहे हो, तो मैं आपसे यही कहूंगा कि आपको एटलीस्ट मिनिमम एट आवर्स तो डेली पढ़ने ही होंगे। अगर आपको कोई ये बात बोल रहा है कि आप तीन घंटे पढ़ लो या चार घंटे पढ़ लो आपका सिलेक्शन हो जाएगा, तो वो आपसे सीधा सीधा झूठ बोल रहा है। मैं आपको सच बात बता रहा हूं, मिनिमम आपको एट आवर्स पढ़ने ही होंगे। अगर आप एट आवर्स डेली पढ़ रहे हो तो जाके आपका सिलेक्शन होगा। अब उन कैंडिडेट्स के लिए क्या, जो कैंडिडेट्स ऑलरेडी हो सकता है किसी जॉब में होंगे, कहीं वर्क कर रहे हैं, तो आपको मैं यही कहूंगा कि आपको मिनिमम फोर आवर्स आपको देना होगा। हो सकता है आपकी एट आवर्स की जॉब होगी या फिर नाइन आवर्स की जॉब होगी, लेकिन फिर भी उसके बाद आपको फोर आवर्स डेडिकेटेड होकर पढ़ाई करना होगा। एंड सैटरडे संडे का जो टाइम रहेगा उसमें आपको eight to ten hours, twelve hours जितना आप पढ़ सकते हो, जितना आप टाइम दे सकते हो, तैयारी करो, प्रिपरेशन करो, Practice करते रहो। और Practice के लिए कुछ पीडीएफ्स के लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दे रहा हूँ। एक क्वांट की पीडीएफ है जिसमें हंड्रेड क्वेश्चंस है, तो वो पीडीएफ आप डाउनलोड कर लेना, आपको कमेंट सेक्शन में एंड डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप डाउनलोड करके वहां से Practice कर सकते हो। ऐसे बहुत सारे पीडीएफ्स अवेलेबल है जो कंप्लीटली फ्री ऑफ कॉस्ट रहती है, वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डालता रहता हूँ, वहां से आप Practice कर सकते हो। देखिए, यहाँ इंपॉर्टेंट है कि आप ज्यादा से ज्यादा पढ़ाई करो और ज्यादा से ज्यादा Practice करो। जो चीजें आपको समझ में नहीं आ रही है उसे ज्यादा से ज्यादा रिवाइज करो। प्रीलिम्स एंड मेंस बस दो ही एग्जाम होने वाला है, यानी कि दो स्टेज है, दो स्टेयर्स है, दो स्टेयर्स आपको चढ़ना है। दो स्टेयर्स आपने चढ़ लिया, उसके बाद आप सिक्योर हो जाओगे, आपके पास एक गवर्नमेंट जॉब रहेगी, थर्टी थाउजेंड की मंथली सैलरी रहेगी एंड उसके बाद दस तरह के जो बेनिफिट्स वगैरह मिलते हैं वो सब आपको मिलेंगे। तो लेकिन उसके लिए करना आपको क्या होगा, सिलेक्शन चाहिए, तो बस एक ही चीज है, मेहनत करना होगा। तो मेहनत करते रहो। आप कमेंट करके बताना कि आप किस स्टेट से बिलोंग करते हो एंड आपकी तैयारी कैसे चल रही है। All the best.